गाइस क्या आपके साथ भी ऐसा सीन होता है? आप जाते हो किसी के भी custom में, वहाँ पर रहती है कैरेक्टर स्किल ऑन, फिर आप उसके साथ custom खेलते हो और वहाँ पर उससे हार कर आ जाते हो और आप सोचते हो कि मैंने भी उसको इतना दिया था लेकिन वो नहीं निपटा, और आप वहाँ पर custom में काफ़ी जल्दी निपट जाते हो। तो वहाँ पर जो है आपके कैरेक्टर की गलती रहती है, आप एक अच्छे कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का वहाँ पर यूज़ नहीं करते हो, इसलिए आपके साथ होता है। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ एक बेहतरीन कैरेक्टर कॉम्बिनेशन और इसका यूज़ आप कर सकते हो custom में। जितने भी आप रूम कार्ड खेलते हो या custom कार्ड आप जो खेलो, इसे रूम भी बोलते हैं custom भी बोलते हैं। तो हम जितने भी custom खेलते हैं, यदि वहाँ पर कैरेक्टर स्किल ऑन रहती है तो आपको इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का यूज़ करना चाहिए। मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो यदि आप इस कॉम्बिनेशन का यूज़ custom में करते हो तो जो आपका हरा हराया मैच है उसे भी आप काफ़ी आसानी से जीत सकते हो। तो बिना किसी देरी के चलते वीडियो की ओर और जानते हैं कि BEST CHARACTER COMBINATION जो कि custom के लिए कौन सा है। सबसे पहले आपको यहाँ पर यूज़ करना है स्काइलर कैरेक्टर का। और यदि बात करें स्काइलर कैरेक्टर की तो custom के लिए ये एक बहुत ही खतरनाक कैरेक्टर है और जो इसकी एबिलिटी है वो पूरी ग्लूवल पे रहती है। और आपको तो पता ही है कि custom room में पूरा यहाँ पर ग्लूवल का खेल रहता है। तो स्काइलर की पहली एबिलिटी क्या है कि हम जैसे ही इसकी एक्टिव स्किल को ऑन करते हैं तो ये 100 मीटर के अंदर की पांच ग्लूवल को फोड़ देता है। और दूसरी एबिलिटी की मदद से हमें स्काइलर की तरफ से मिलती है एचपी। तो इसकी दूसरी एबिलिटी ये है, जैसे ही हम एक ग्लूवल लगाते हैं तो हमें चार सेकंड के अंदर में यहाँ पर बयालीस एचपी देखने को मिल जाती है। तो गाइज स्काइलर कैरेक्टर की तरफ से हमें अच्छी खासी एचपी देखने को मिल जाती है। और इसकी एक और एबिलिटी है कि ये एनिमी की ग्लूवल को फोड़ देता है। तो इसकी जो दोनों एबिलिटी है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। और आपको पहले स्किल स्लॉट में आपको यूज़ करना है स्काइलर कैरेक्टर का, और ये एक एक्टिव स्किल कैरेक्टर है। अब आपको सेकंड में यहाँ पर यूज़ करना है मोको कैरेक्टर का। और यदि बात करें custom की तो custom room में इसका बहुत ही ज़्यादा उपयोग होता है। आपने तो देखा ही है कि किसी भी एनिमी के ऊपर मार्क आते रहता है तो आपके वहाँ पर जो टीममेट्स है वो मोको का यूज़ करते हैं, क्योंकि कोई भी बंदा आपके टीम का कोई भी बंदा यदि मोको का यूज़ करता है, किसी भी एनिमी को एक का भी डैमेज दे देता है तो उसके ऊपर एक मार्क आता है जो कि पाँच सेकंड के लिए जो एनिमी की लोकेशन है वो आपके सभी टीममेट्स को पता चल जाती है। और एलिट मोको की मदद से हमें साढ़े छः सेकंड के लिए यहाँ पर जो एनिमी की लोकेशन है वो देखने को मिलती है। तो गाइज आप समझ ही सकते हो मोको की तरफ से पाँच सेकंड और एलिट मोको की तरफ से साढ़े छः सेकंड। किसी भी एनिमी को आप एक का भी डैमेज दे दीजिए तो जो उसकी लोकेशन है वो आपको पता चल जाएगी और एनिमी कहाँ से रश करता है, किस तरीके से मुरक्कर आता है ग्लूवल के राइट साइड से, तो वो आपको पता चल जाएगा। तो सेकंड में यूज़ करना है मोको। अब चलते हैं तीसरे कैरेक्टर की तरफ। तो गाइज तीसरे नंबर में आपको यूज़ करना है हयाटो कैरेक्टर का। और हयाटो और एलिट हयाटो दोनों की एबिलिटी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। कोई भी एनिमी यदि आपको डैमेज देता है उसके बाद यदि आप एनिमी को डैमेज देते हो तो वहाँ पर जो है एनिमी को ज़्यादा डैमेज पड़ता है। और एलिट हयाटो का क्या है कि कोई भी एनिमी हमको सामने से डैमेज देता है तो वो हर दस परसेंट एच पी के साथ थ्री पॉइंट फाइव परसेंट कम होता जाता है। तो इससे आप समझ सकते हो आप एनिमी को डैमेज दोगे तो उसको ज़्यादा पड़ेगा, एनिमी आपको देगा तो आपको कम पड़ेगा। तो इस तरीके से जो हयाटो की एबिलिटी वर्क करेगी। और फोर्थ में आपको दो कैरेक्टर बताऊंगा, दोनों में से किसी का भी यूज़ कर लेना। तो फोर्थ नंबर में आपको यूज़ करना है डीवी कैरेक्टर का, और इसकी मदद से आप बहुत ही खतरनाक गेम प्ले कर सकते हो। और यदि आपको डीवी का यूज़ नहीं करना है तो फोर्थ में यूज़ कर सकते हो एंड्रू कैरेक्टर का। और दोनों की अपनी अपनी एबिलिटी है। और एंड्रू के अंदर हमें दो एबिलिटी देखने को मिलती है, डीवी के अंदर भी हमें दो दो एबिलिटी देखने को मिलती है। सबसे पहले बात करते हैं डीवी की, तो ये जो आपके गन की एक्यूरेसी है उसको 45% तक बढ़ा देता है और यदि आप फायर करते करते मूवमेंट करते हो तो वहाँ पर जो आपकी मूवमेंट स्पीड है वो पंद्रह परसेंट बढ़ जाती है। और बात करें एलिट एंड्रू और एंड्रू दोनों कैरेक्टर हमें एक साथ देखने को मिलते हैं। तो बात करें एंड्रू की एबिलिटी की तो जो आपका बेस्ट है ये उसको मजबूत बना देता है, ये आपके आर्मर को मजबूत बना देता है, आपके हेलमेट वेस्ट दोनों को मजबूत बना देता है और उनको एक तरीके से पावर दे देता है, जिससे एनिमी के जो हेलमेट वेस्ट है वो जल्दी टूट जाते हैं और आपके हेलमेट वेस्ट जल्दी नहीं टूट पाते। और आपको तो पता ही है जो अपने आर्मर है उनका क्या काम रहता है कि जो एनिमी से हमें डैमेज पड़ता है वो काफ़ी कम पड़ता है। यदि आपके पास हेलमेट वेस्ट नहीं रहता है तो आपको काफ़ी ज़्यादा डैमेज पड़ता है और यदि आपके पास हेलमेट वेस्ट रहता है तो आपको बहुत ही कम डैमेज पड़ता है। तो आप फोर्थ नंबर में डीवी या एंड्रू किसी का भी यूज़ कर सकते हो। तो आपको इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में यूज़ करना है स्काइलर कैरेक्टर का, मोको का, हयाटो का और डीबी या एंड्रू कैरेक्टर का। तो इन सब की मदद से आप बहुत ही खतरनाक गेम प्ले कर सकते हो। और गाइज ये जो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है मैंने आपको बताया हूँ custom के लिए। यदि आप custom room कार्ड खेलते रहते हो और यदि आप खेलते ही रहते हो तो इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये जो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है मैंने आपको custom room के हिसाब से ही बताया है। और यदि आप खेलते हो custom room तो ये जो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुँचाता है और आप इसकी मदद से काफ़ी आसानी से custom room विन कर सकते हो। तो इस तरीके का कैरेक्टर कॉम्बिनेशन था। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना।